जय हिंद प्यारे बच्चों, नमस्कार, स्वागत है आज की क्लास में। और आज एक नया टॉपिक हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसका नाम है Profit and Loss. जी आज Profit and Loss पढ़ेंगे और Profit and Loss में कैसे सवाल बनते हैं, और आप जानते हैं कि किसी भी एग्जाम में, किसी भी एग्जाम में यहाँ से सवाल हर हाल में बनते हैं। तो ये बच्चों टॉपिक आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें टाइप वाइज, लेवल वाइज और सभी प्रकार के सवाल हम करने का प्रयास करेंगे। तो आज मैं आपको इस फर्स्ट पार्ट में सबसे पहले तो हम आपको इसका कंसेप्ट बताने जा रहे हैं कि किस तरीके से हम Profit and Loss को बहुत ही कम समय में या आसानी से या एक बेस्ट मेथड से हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो आइए बच्चों यहाँ पर हम स्टार्ट करने जा रहे हैं और आप पूरी वीडियो में साथ बने रहेंगे और टॉपिक वाइज जो लेवल वाइज टाइप और जो भी मैं सवाल आपको करा रहा हूँ उनको प्रॉपर तरीके से आप नोट्स बनाइए और 100% आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी होगी, हमारा प्रॉमिस है आपसे, ठीक है। तो आइए बच्चों हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो आप जैसा कि आप जान रहे हैं, जैसा कि अभी मैंने आपको बताया, तो आप Profit and Loss सभी बच्चे हेडिंग लगा लेंगे Profit and Loss, जिसको हिंदी में बोला जाता है बच्चों लाभ एवं हानि। बच्चों इसका कंसेप्ट क्या है सवाल सॉल्व करने का, सबसे पहले आप समझिएगा। दुनिया में हर एक, हर एक इंसान जो काम करता है वो बच्चों प्रॉफिट कमाना चाहता है, है ना। तो यहां पर बच्चों तीन प्रकार के प्राइस आते हैं। एक बच्चों होता है सीपी, एक होता है बच्चों एसपी, और जो तीसरा प्राइस होता है उसको प्रॉफिट या लॉस कहते हैं। बच्चों आप जानते हो जो सीपी होता है इसको बच्चों हिंदी में लागत मूल्य, लागत मूल्य या बच्चों क्रय मूल्य कहा जाता है। उसी प्रकार से विक्रय मूल्य यानी एसपी यानी सेलिंग प्राइस को बच्चों विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य कहा जाता है। और प्रॉफिट और लॉस को आप जानते हैं यहां पर लाभ और इसे क्या बच्चों बोला जाता है, हानि बोला जाता है। अब यहां पर आप ध्यान से समझने का प्रयास करेंगे, ये तीन प्रकार के मूल्य हैं और सारे के सारे बच्चों जो क्वेश्चंस होंगे वो इन्हीं तीनों प्राइस पर स्पेशली बेस्ड होंगे। आगे चल के इसमें मार्क प्राइस और डिस्काउंट भी आएगा, वो मैं बाद में बताऊंगा आपको, लेकिन अभी स्पेशली आप इनको देखेंगे तो बच्चों जो सीपी होता है, किसी भी वस्तु का बच्चों जो सीपी होता है वो अपने आप में बच्चों होता है 100%। सीपी मतलब एक वस्तु को बनाने में जितना पैसा, जितना धन व्यय हुआ है, यानी पार्टिकुलर आर्टिकल को बनाने में कितना रुपए खर्चा हुआ है उसे हम 100% कंसीडर करते हैं, राइट। बच्चों सेलिंग प्राइस यानी विक्रय मूल्य क्या होता है, तो आप ध्यान दीजिएगा, जो बच्चों प्रॉफिट लॉस है, मान लीजिए किसी कोई व्यक्ति, कोई व्यक्ति 10% प्रॉफिट पर बेचना चाहता है एक वस्तु को, तो बच्चों उस वस्तु को बनाने में कितना रुपया लगा था, 100%। अगर उसको 10% प्रॉफिट पर बेचना चाहता है तो उसका सेलिंग प्राइस बच्चों कितना हो जाएगा, 100 प्लस 10 कितना हो जाएगा, 110%। बच्चों अगर ये तीनों बातें आपको समझ में आ जाती हैं तो आप अपने एग्जाम में आने वाले किसी भी सवाल, Profit and Loss के सवाल को आप बच्चों बहुत ही कम समय में सॉल्व कर सकते हो। क्या है सीपी यानी लागत मूल्य ऑलवेज 100 परसेंट होता है। विक्रय मूल्य, अगर बच्चों 100 परसेंट से विक्रय मूल्य ज्यादा है यानी कि बच्चों प्रॉफिट हुआ है। अगर बच्चों 100 परसेंट से 100 परसेंट से एसपी यानी सेलिंग प्राइस कम है तो बच्चों वहां पर लॉस हुआ होगा। ध्यान दीजिएगा, Profit and Loss, जब प्रॉफिट होता है बच्चों तो यहां पर क्या करते हैं, जोड़ देते हैं, और जब बच्चों लॉस होता है तो यहां पर क्या करते हैं, घटा देते हैं। उम्मीद ये आपको चीजें बहुत अच्छी समझ में आ गई होंगी। अब हमारी एक बात समझिए बच्चों, परसेंटेज मैचिंग क्या होती है इसको आपको समझना है। ये क्या है, परसेंटेज मैचिंग क्या है। देखिए, अगर मैं आपसे कहता हूं कि मैंने एक वस्तु को 10 परसेंट प्रॉफिट पर, 10 प्रतिशत लाभ पर ग्यारह सौ रुपये में बेचा, तो बच्चों आप जानते हो कि 10 परसेंट प्रॉफिट का मतलब क्या होता है कि पहले आपने 100 परसेंट में खरीदा होगा और 10 परसेंट प्रॉफिट हो गया है ना, तो अब ये कितना हो गया, 110 परसेंट। तो बच्चों बेचा परसेंटेज में कितने में, 110 परसेंटेज, और रुपए में बता रहे हैं ग्यारह सौ रुपये में। तो बच्चों यही, इसी को क्या बोला जाता है, इसी को बोला जाता है परसेंटेज मैचिंग, यानी प्रतिशत से वैल्यू को क्या करना, इक्वल करना। तो 110 परसेंट बराबर बच्चों 1100 है, तो यहां से एक परसेंटेज की वैल्यू आ जाएगी। कैसे, आप एक सौ, सॉरी, ग्यारह सौ में 110 से डिवाइड करेंगे बच्चों तो कितना आ जाएगा, 10। यानी एक परसेंटेज की वैल्यू बच्चों कितना है, 10 आई। अब अगर आपसे कोई पूछे सीपी कितना है तो आप जानते हो सीपी 100 परसेंट होता है, और यहाँ पर एक परसेंट की वैल्यू दी है तो सीपी हुआ 100 परसेंट और एक परसेंट की वैल्यू बच्चों कितना है, 10। तो यहाँ से आपका टोटल सीपी कितना आ जाएगा, 1000 आ जाएगा। तो ये जो बच्चों कंसेप्ट है, इसी कंसेप्ट को बोला जाता है परसेंटेज मैचिंग। तो तीन परसेंटेज प्राप्त होंगे। सीपी का परसेंटेज ऑलवेज बच्चों 100 परसेंट आएगा। अगर प्रॉफिट हुआ है तो जितना प्रॉफिट हुआ होगा उतना ही 100 से ज़्यादा होगा, उसे एसपी कहेंगे। और अगर बच्चों लॉस होगा तो 100 से उतना ही कम होगा और उसे ही एसपी कहा जाएगा। तो अब हम यहाँ से प्रैक्टिस करना प्रारंभ करेंगे, है ना, तब आपको ज़्यादा बेहतर तरीके से हम इन चीज़ों को समझा पाएंगे। एक व्यक्ति एक वस्तु 960 रुपए में बेचता है और 4% की हानि सहता है, वस्तु का क्रय मूल्य यानी सीपी बताइए। ठीक है, सेलिंग प्राइस 960 रुपये है और लॉस परसेंट है 4%, देन आपको बताना है कि सीपी कितना है। तो बच्चों आपको सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर परसेंटेज मैचिंग करानी है। कैसे, ये सीपी सॉरी ये एसपी है और यहाँ पर लॉस हो रहा 4%। अब आप ये बताइए अगर 4% की हानि हो गई तो वस्तु को सेल कितने परसेंट में किया जा रहा होगा? तो 100% में हम खरीदते हैं, यानी 100% से 4% कम पर क्या किया होगा, बेचा होगा। तो 100% से ये 4% घटाएंगे तो बच्चों उसका सेलिंग प्राइस का परसेंटेज आएगा 96 परसेंटेज।
यानी परसेंटेज में बेचा छियानवे परसेंट और रुपए में बेचा है नाइन्टी सिक्स रुपीज़ में। सवाल आपका कंप्लीट हो चुका है। तो बच्चों यहाँ से एक परसेंट की वैल्यू आ जाएगी छियानवे से छियानवे काटो दस बार, तो बच्चों एक परसेंट की वैल्यू आ गई कितना, टेन। और अब हमें बताना है बच्चों सीपी कितना होता है, तो सीपी बच्चों होता है हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट और एक परसेंट की वैल्यू टेन है, तो यहाँ से बच्चों आ जाएगा कितने रुपए आपको, वन थाउजेंड रुपीज। यानी उस वस्तु का सीपी कितना है, हंड्रेड थाउजेंड रुपीज। होप ये चीज़ें आपको बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आई हैं। आइए बच्चों यहाँ पर हम क्वेश्चन नंबर सेकंड ले रहे हैं। देखिएगा, एक पुस्तक की लागत कीमत यानी कॉस्ट प्राइस वन फिफ्टी रुपीज है, है ना। बीस प्रतिशत के लाभ के लिए उसे किस मूल्य पर बेचा जाना चाहिए, यानी अगर हमें ट्वेंटी परसेंट लाभ गेन करना है तो उसके लिए सेलिंग प्राइस कितना होना चाहिए। तो बच्चों यहाँ पर भी मैचिंग कर लो। ये जो वन फिफ्टी रुपीज़ है बच्चों, ये लागत कीमत यानी क्या है, ये बच्चों है सीपी यानी कॉस्ट प्राइस। तो अगर बच्चों ध्यान देना, अगर आप यहाँ पर डेढ़ सौ रुपये रखेंगे, अगर आप यहाँ डेढ़ सौ रुपये रखेंगे तो लागत कीमत है, और लागत कीमत का परसेंटेज बच्चों कितना होता है, तो आप बोलेंगे सर हंड्रेड परसेंट होता है। सवाल आपका यहाँ पर क्या हो चुका है, खत्म हो चुका है। अब आप डायरेक्ट सवाल कैसे सॉल्व करेंगे, यहाँ पर हंड्रेड परसेंट बराबर कितना हो गया, एक सौ पचास रुपये। अब हमें चाहिए क्या, सेलिंग प्राइस। तो बीस परसेंट लाभ के साथ सेलिंग प्राइस कितना होगा, एक सौ बीस परसेंट की हमें वैल्यू प्राप्त करनी है। क्यों? क्योंकि बीस परसेंट लाभ का अर्थ होता है उसे वन ट्वेंटी परसेंट में सेल करना है। तो बच्चों हंड्रेड परसेंट की वैल्यू आ गई डेढ़ सौ रुपये, तो वन ट्वेंटी कितना आएगा, ये चीज़ें आप बहुत अच्छे समझते हैं। एक सौ पचास में अगर मैंने सौ से भाग दिया, तो अभी आपको मैंने सिखाया था बच्चों, यहाँ से वन परसेंट आता है। अब मुझे बच्चों चाहिए कितना, वन ट्वेंटी परसेंट, तो यहाँ पर वन ट्वेंटी से इंटू कर देंगे और हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। तो बच्चों दो जीरो से बच्चों दो जीरो कट गए, बारह गुणे पंद्रह गुणा करेंगे तो यहाँ से बच्चों रुपए आ जाएंगे कितना, एक सौ अस्सी। यानी यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, एक सौ अस्सी रुपये में उस आर्टिकल यानी उस बुक को सेल करना पड़ेगा। देख रहे हैं हम लोग, किसी टेप रिकॉर्डर को नौ सौ पचास रुपयों में बेचने पर मुझे पाँच प्रतिशत की हानि होती है, उसे वन थाउजेंड फोर्टी रुपये में सेल करने पर मुझे कितने प्रतिशत का लाभ होगा। तो बच्चों यहाँ पर देखिएगा ध्यान से, यहाँ पर हमारे पास नौ सौ पचास रुपये में जो हम बेच रहे हैं तो पाँच परसेंट का क्या हो रहा है, हानि हो रही है। अगर एक हज़ार चालीस रुपये में बेचे तो कितने परसेंट का लाभ या हानि होगा। तो बच्चों एक स्टेप में इस सवाल को कैसे सॉल्व करेंगे, इसकी मैचिंग आपको से समझना है। अगर मैं नौ सौ पचास रुपये में, ध्यान दीजिएगा, नौ सौ पचास रुपये बराबर जानते हो कितने परसेंट है, क्योंकि जब मैं किसी आर्टिकल को यानी टेप रिकॉर्डर को नौ सौ पचास रुपये में सेल करता हूं तो मुझे फाइव परसेंट का लॉस होता है। फाइव परसेंट का लॉस का मतलब मैं उसे कितने परसेंट में बेच रहा हूं, सौ से पाँच कम, यानी कि पाँच परसेंट, पंचानवे परसेंट में सेल कर रहा हूं।
इसलिए बच्चों 950 बराबर पंचानवे प्रतिशत। अब अब यहाँ से पाँच परसेंट का नुकसान आ रहा है ना, इसी प्रकार से मैचिंग करा दो एक हज़ार चालीस, तो एक हज़ार चालीस बराबर कितना आ जाएगा? तो अब आप जानते हैं 95 परसेंट में 950 का देंगे और फिर हमें निकालना किसका है, 1040 का। तो बच्चों सवाल आपका सॉल्व हो चुका है। जीरो से बच्चों कितना कट गया, जीरो, पंचानवे से पंचानवे कट गया। अब यहाँ आया 104, 104 का मतलब बच्चों क्या है, लाभ यहाँ से कितना आएगा, चार परसेंट। उसी प्रकार से जिस प्रकार से पंचानवे प्रतिशत का मतलब है पाँच परसेंट की हानि हुई बच्चों, उसी प्रकार से यहाँ ये आया है 104, यानी 104 परसेंटेज का मतलब हो गया कि लाभ कितना हुआ, चार परसेंटेज का। बच्चों जो परसेंटेज का चिन्ह है वो यहाँ से आया क्योंकि यहाँ पर परसेंटेज ही लगा हुआ था। एंड ये आपको क्वेश्चन बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब बच्चों बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है यहाँ पर, राम एक मेज चार सौ पचास रुपये में खरीदता है और तीस रुपये उसके परिवहन पर खर्चा करता है। यदि वह मेज को छः सौ रुपये में बेचता है तो उसका प्रतिशत, उसका लाभ प्रतिशत बताइए, उसका लाभ प्रतिशत बताइए। तो आइए बच्चों देखते हैं। देखिए ध्यान दीजिएगा, खरीदा तो 450 में था, लेकिन उस वस्तु को घर तक लाने में उसको तीस रुपये अतिरिक्त खर्चा करना पड़ा, इसलिए टोटल कॉस्ट प्राइस कितना आएगा, टोटल आपका जो सीपी होगा बच्चों वो बताएंगे आप कितना होगा। टोटल सीपी होगा 450 प्लस 30, ये हो जाएगा बच्चों 480 रुपये। टोटल कॉस्ट 480 रुपये है। अब आप जानते हैं कि उसने एसपी सेलिंग प्राइस कितना है उसका, तो एसपी तो आपके सामने है छः सौ रुपये। तो अगर एसपी 600 है, खरीदा कितने में है, 480 में, तो यहाँ से 120 रुपये का उसको फ़ायदा हो रहा है बच्चों। घटा देंगे इसमें से, 600 में से 480 घटाएंगे, इसका मतलब बच्चों क्या हुआ, प्रॉफिट होगा यहाँ पर। प्रॉफिट परसेंट बराबर कितना है, प्रॉफिट कितना हुआ 120 रुपये का। और प्रॉफिट ऑलवेज किस पर होता है बच्चों, सीपी पर ही होता है। तो 400 यहाँ कितना आएगा, 480 गुणे कितना, 100, परसेंटेज में कन्वर्ट कर लिया। तो बच्चों ये कट जाएगा कितनी बार, चार बार, और चार से बच्चों 100 को काट देंगे कितनी बार, 25 टाइम। तो प्रॉफिट परसेंट बच्चों कितना आ जाएगा, 25% का यहाँ से प्रॉफिट हो जाएगा। तो इस प्रकार के सवालों में बच्चों आपको ध्यान रखना है, जो ये अतिरिक्त खर्चा है वो चाहे जिस प्रकार का खर्चा हो, अतिरिक्त खर्चा वो सदैव सीपी में ऐड हो जाता है, इस बात का आप ध्यान रखेंगे। बाकी सवाल बिल्कुल एज it is पहले क्वेश्चन की तरह ही है। आइए बच्चों क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर फिफ्थ देख रहे हैं, एक मशीन की कीमत हर वर्ष दस परसेंट घट जाती है, यदि उसकी वर्तमान कीमत पचास हज़ार रुपये हो तो दो वर्ष बाद उस मशीन की कीमत कितनी रह जाएगी। तो बच्चों यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, आपको दिया है प्रेजेंट जो उसका वर्तमान मूल्य है वो कितना है, पचास हज़ार।
ठीक, अब ध्यान दीजिएगा जो टेन परसेंट होता है बच्चों, टेन परसेंट, तो आप जानते हैं कि इसे टेन परसेंट है, तो टेन परसेंट अगर घट रहा है तो इसका मतलब बचा कितना होगा, नब्बे परसेंट। नब्बे परसेंट मतलब होता है नौ, नब्बे बटे हंड्रेड, यानी कि बच्चों इसको लिखते हैं आप नाइन अपान टेन। अब आप ध्यान दीजिएगा पचास हज़ार रुपये थी, अब अगर दस परसेंट की कमी हो रही है यानी एक साल बाद इसका मूल्य रहेगा नौ बटे बच्चों कितना दस, चूंकि पूछा है दो साल बाद तो एक बार और गुणा कर देंगे नौ बटे बच्चों कितना दस, राइट। अब यहाँ पर आपका सवाल खत्म हो चुका है। अब जीरो से जीरो बच्चों यहाँ से काट दो और यहाँ कितना है पाँच सौ गुणे नौ नौ बच्चों कितना इक्यासी, तो यहाँ से डबल जीरो आप पहले लगा दीजिए, पाँच से गुणा कर लो पाँच और पाँच अटे कितना चालीस, तो चालीस हज़ार पाँच सौ रुपये दो वर्ष बाद उसकी कीमत रह जाएगी, यानी ऑप्शन नंबर डी आपका राइट हो जाएगा बच्चों। टेन परसेंट का मतलब अभी मैंने आपको बताया कि होता है नब्बे परसेंट, या आप ऐसे भी इसको समझ सकते हैं कि टेन परसेंट होता है। आइए बच्चों इसी सवाल को अगर आपको रेशियो से सॉल्व करना हो तो आप कैसे सॉल्व करेंगे, आइए मैं आपको बताता हूँ। तो बच्चों आप जानते हैं कि टेन परसेंट इजक्वल टू कितना होता है, ये हो जाएगा एक बटे दस, यानी दस परसेंट की बच्चों जो भिन्न होती है वो एक बटे कितना होती है, दस होती है। बहुत ही सिंपल है, आप जानते हैं दस बटे बच्चों सौ लिखेंगे तो जीरो से जीरो कट गया, ये बचेगा एक बटे कितना दस। अब आप ध्यान देने ये जो यहाँ पर टेन है इसको बोलते हैं इनिशियल वैल्यू है, यानी इसको बोलते हैं बच्चों प्रारंभिक मान, इसको बोलते हैं बच्चों प्रारंभिक मान। अब ये क्या है, अगर कमी हो रही होगी तो उतना कमी हो जाएगी, अगर वृद्धि हो रही होगी तो उतना बच्चों क्या हो जाएगा, वृद्धि हो जाएगा। तो अब आप ध्यान देना कि पहले जो इसका मूल्य था बच्चों टेन था, और एक साल एक साल बाद दस परसेंट की गिरावट आई, यानी कि एक घट गया तो बच्चों कितना रह गया नौ। अब ये प्रक्रिया आपको दो बार करना है क्योंकि दूसरे साल भी क्या है यही प्रक्रिया हुई होगी। पहले मूल था दस, एक घट गया तो बचा कितना नौ। अब आप ध्यान दीजिएगा दस दस कितना होता है बच्चों सौ, और नौ नौ कितना होता है इक्यासी। अब आपको ध्यान देना है इन्होंने क्या बोला है, ये आपकी वर्तमान कीमत है, यानी पहले की कीमत बच्चों कितनी है, यहाँ पर हंड्रेड यूनिट आया है, यहाँ पर बच्चों कितना था फिफ्टी थाउजेंड, यानी कि आप इसको ऐसे भी सवाल को सॉल्व कर सकते हो कि हंड्रेड रेशियो बराबर बच्चों कितना है फिफ्टी थाउजेंड, हंड्रेड रेशियो बराबर फिफ्टी थाउजेंड, और आपको बचाना है एट्टी वन रेशियो की वैल्यू, एट्टी वन रेशियो कितना हो जाएगा, तो अब आप वही काम करना है आपको, फिफ्टी थाउजेंड अपान में कितना हंड्रेड बच्चों, और इंटू चाहिए आपको कितना एट्टी वन की वैल्यू, तो बच्चों दो जीरो से दो जीरो आपने काट दिया और सेम कैलकुलेशन रिपीट हो जाएगा, पाँच से इधर गुणा किया इक्यासी से, तो पाँच एक पाँच, पाँच अट्ठे कितना होता है चालीस, तो ये आपका बच्चों आ जाएगा अमाउंट।
तो दोनों चीज़ें आपको मैंने समझा दिया है। जब सवाल लेंदी होता है बच्चों, काफ़ी कठिन सवाल होता है, तो कई प्रकार के सवालों में या बेहतरीन प्रकार के सवालों में हम लोग ये कंसेप्ट अप्लाई करते हैं। लेकिन अभी उस बेसिक तरीके से या सिंपली ही हमारा सवाल लग रहा था, तो मैंने दोनों तरीके मैंने आपको बताने का प्रयास किया है। लेकिन ये तरीका बच्चों क्वेश्चन नंबर सिक्स देख रहे हैं हम लोग। एक व्यक्ति किसी भूखंड को तीन बिचौलियों के द्वारा खरीदता है, जिनमें से प्रत्येक बीस प्रतिशत, प्रत्येक को बीस प्रतिशत का लाभ, प्रत्येक बीस परसेंट का लाभ प्राप्त करता है। यदि व्यक्ति ने भूखंड को रुपए कितना तीन लाख पैंतालीस हजार छः सौ रुपये में खरीदा हो तो भूखंड का वास्तविक मूल्य क्या था? तो यानी वास्तविक मूल्य बच्चों यहाँ पर नहीं है, तो आप थोड़ी देर के लिए क्या करें, वास्तविक मूल्य अपना मान ले कितना है पी। अब आप ध्यान दीजिएगा, बीस परसेंट का मतलब बच्चों क्या होता है आप जानते हो, बीस परसेंट का मतलब है बच्चों, बीस परसेंट मतलब एक बटे कितना होता है पाँच, ठीक है, बीस बटे सौ यानी एक बटे पाँच आएगा। अब बच्चों यहाँ पर प्रत्येक को लाभ हो रहा तो लाभ का फैक्टर बना लो पाँच में आप बच्चों एक ऐड कर दोगे तो बचेगा कितना है छः बटे कितना पाँच। अब आप ध्यान दीजिएगा, जब आपने पी यानी जो आपने प्राइस माना है इसमें छः बटे पाँच से अगर एक बार आप गुणा करोगे तो ये पहले बिचौलिए का विक्रय मूल्य हो जाएगा। फिर बच्चों दूसरे कितना हो जाएगा छः बटे कितना पाँच, और तीसरे कितना हो जाएगा छः बटे कितना पाँच, क्योंकि यहाँ पर कितने तीन बिचौलिए हैं, थ्री, राइट। अब आइए, ऐसा करने पर इसका वस्तु का जो प्राइस आया, सॉरी इसका जो भूखंड का जो मूल्य आया वो कितना है तीन लाख पैंतालीस हजार छः सौ रुपये। तो बस सवाल आपका फिनिश हो चुका है। अब आपको सिर्फ और सिर्फ कैलकुलेशन करना है यहाँ पर। तो अगर आप पी आपको निकालना है बच्चों, पी तो आप कैसे निकालोगे, यहाँ पर कितना है three four five six double zero, पाँच पाँच पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, इधर आ गया एक सौ पच्चीस, और बच्चों अपान में कितना आएगा छः गुणे छः गुणे छः, ये आएगा बच्चों दो सौ सोलह। तो आप देखिएगा ये छः से कट रहा होगा तो छः बार तो कटेगा नहीं, क्योंकि छः से थोड़ा ज़्यादा बड़ा है। तो छः के बाद किस संख्या का इकाई अंक सिक्स होता है बच्चों सोलह, तो सोलह से डिवाइड हो जाएगा पूरा इतना सोलह से, और दो जीरो आप इधर बढ़ा लो। अब यहाँ से कैलकुलेशन का आपका पार्ट है बच्चों सोलह सौ और गुणे कितना एक सौ पच्चीस। तो आप जब इसको कैलकुलेशन कर रहे होंगे तो इसके लिए बच्चों हमने ट्रिक आपको बता रखी है कि जब किसी संख्या को बच्चों एक सौ पच्चीस से गुणा किया जाता है तो उसको एक हज़ार बटे आठ से गुणा किया जाता है। अब बच्चों आठ से गुणा कर दो, इधर आठ से भाग दे दो दो सौ, ये दो लाख आ जाएगा। तो यहाँ से आपका आंसर कितना आ जाएगा दो लाख दो लाख आ गया, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? दो लाख, ठीक है। तो बिल्कुल उसी परसेंटेज के कंसेप्ट पर है बच्चों, बहुत ही बेहतरीन सवाल हैं। इन सवालों के एग्जाम में आने की पॉसिबिलिटी बहुत ही ज़्यादा रहती है। एक ही पैटर्न पर हम लोगों ने इन सारे सवालों को सॉल्व किया है। एंड होप कि आपको ये वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त लगी होगी। दोस्तों बहुत ही मेहनत मैं यहाँ पर करता हूँ, सवाल को पहले लिखता हूँ, फिर इसको रफ किया जाता है, फिर इसको है ना एडिट किया जाता है। तो बहुत ही मेहनत से ये क्लास आपके पास आती है। आप इस क्लास को अपना प्यार दीजिए और अगर आप नए हैं, चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों में इन चीज़ों को आप शेयर ज़रूर करिए, उन्हें बताइए कि मैं बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपको बताने और सिखाने का प्रयास कर रहा हूं। और एंड होप ये चीज़ें आपको बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से समझ में आ रही होंगी। मैं पूरा का पूरा गणित आपको फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाने वाला हूं। यूट्यूब पर इस तरीके से पैटर्न वाइज क्लासेस आपको नहीं मिलेंगी, लेकिन मैं सिर्फ और सिर्फ आपके लिए, आप लोगों के लिए ये pattern wise, topic wise, level wise classes लेकर के आ रहा हूँ। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं आपसे अगली क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।